चुले आगे बढ़ते और बात के लेते हैं इस वक्त की बड़ी खबर की ओर जहाँ पर शुजालपूर से आपको बड़ी खबर बता रहे हैं CM RISE स्कूल का डिरिक्शन किया गया जोहाँ पर उज्जेन संथा के ADG उपेंद्र ज्जेन ने डिरिक्शन किया है ADG ने Engineering और अधिकारियों से बाच्चित किये और इस दोरान काम में लापरवाही के चलते उन्हें जमकर पतकार भी लगाई है सक्त लहजे में कहा कि काम की गती तीज करें 45 करोर की लागत से CM RISE स्कूल बन रहा है जोहाँ पहले भी कुरवत्ता हीन काम का मुद्दा उठाया गया था और इस पर सवाल भी उठेते और इसी दोरान उज्जेन संभाग के ADG उपेंदर ज्जेन ने CM RISE स्कूल का निरिक्शन किया लापरवाही इसमें देखने को मिली जहाँ पर ADG ने इंजिनियर और अधिकारियों को फटकार भी लगाई है और सक्त लहजे में ये कहा है कि काम की गती तेज करे साथ कि आपको बतादे कि इससे पहले भी कुर्वता हिन काम को लेकर कई बार सवाल भी उठाये गये थे अब इसके बाद में ADG का ये सख्त रवया अब देखने वाली बात होगे कि इस प्रक्रार से CM RISE स्कूल का निर्बान तक परस्ता के साथ में किया जाता है इसे खबर पर ज़्यादा जानकाई ले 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 लेते हमारे साथ में समवाद दाता ओम मेवारा जुड़ गये स्कूल का निरिक्षण ADG के द्वारा किया गया अभी लापर वाही और इससे पहले भी जब जाच की गई थी तब भी गुणवत्ता हिन काम किया गया था उस पर भी सवाल उठे थे ऐसे में आगे क्या बाना जब सकता है कि क्या ये जो फटकार लगाई है वो कही न कहीं काम आएगी जी जी बताना चाओगा नुपवा कि आज उठ्जन संभा के ADG वहां पर उफटाइन इरक्षण के लिए पोचे थे कई बार मीडिया में स्कुल की तर्चा भी हो रही थी कई बार विश्टाचार के आरोग भी लगए थे गुरुमत पर इन काम हो रहे थे पहले भी खबरें का विस्तार बना हुआ था आज जब उठ्जन संभा के ADG तत्काल वहां पहुंचे और उनने सारे काम हों का जायजा लिया तो इंजिनियर से लेकर उसारे जितने ही वधिकारी उनको पटकाल लगाते हुए काहा कि काम को तिवर गती दे और काम को उचित साम से किया जाएगा अमें किसी भी चीज को परदास नहीं किया जाएगा अगर कोई काम में गुणवत्तैन पाई जाएगी तो तत्काल कारवाई करूँगा यहां बात उनने कही और जब मीडिया ने उनसे चर्चा करने की कोशिस की तो ADG साब ने मीडिया से भी दूरी बनाई क्योंकि उनने कहा है कि जिन जो काम कर रहे हैं उनी का परदन दिया जाए तो बहुत अच्छा रहेगा अनुपमा बिल्कुल तो अब ऐसे में उम्मीद की जा सकती है कि ADG की फटकार के बाद में कहीं न कहीं इंजुनियर और अधिकारी अब तत्परता से काम करते भी नजर आएगी और कहीं न कहीं वह जो धीमी गती से काम चल रहा है उसमें तीज रबतार भी देखनी को मिलेगी फिराल करें बहुत शुक्रिया हो तमाम जानकारी हम तक पहुचाने के लिए और इसे के चलते एडीजी का ये निरिक्षन जिसके मद्य नजर काम ने गती को लेकर उन्होंने सक्त लहज़े में कहा है कि काम ने टेज गती लेकर आए और इस दोरान इंजिनियर और अधिकारियों को फटकार्थी लगाई है